युक्रेन की खूफे अब भाग के प्रमुक का बड़ा दावा रूस के युद्ध हारने की भविश्यवानी की है साल के अन तक युद्ध जारी रहने का भी दावा किया राश्पती पुतिन के तख्ता पलट की भी भविश्यवानी की क्या युक्रेन के साथ चल रहे युद्ध में रूस हार जाएगा क्या राश्पती पुतीन के खिलाफ रूस में बड़ी साजिश हो रही है क्या रूस में व्लादमीर पुतीन का तखता पलट होना तै है रूस के साथ चल रहे महायुद्ध में युक्रेन पूरी तरह से तबाह हो चुका है शहर के शहर नश्ट और बरबाद हो चुके हैं महातबाही के इस खौफनाक मंजर में ना जाने कितने लोगों की जान गई और ना जाने कितने लोग घर से बेघर हो गए बावजूद इसके ना ये युद्ध थम रहा है और ना ही दोनों देशों के बीच चल रहे प्रोपोगेंडा वॉर का अंत होता दिखाई दे रहा है इन सब के बीच युकरेन की खूफिया विभाग के प्रमुख ने जो दावा किया उससे पूरी दुनिया की नजर जर्नल बुटानों की भविश्यवारी पर टिक गई है रूस के राश्पती व्लादमीर पुतीन का तख्ता बलट करने का काम जारी है जबकि इस जंग में गर्मियों की दिनों में एक टर्निंग पॉइंट आएगा और साल के अंत तक रूस ये जंग हार जाएगा इतना ही नहीं बुटानों ने ये भी दावा किया कि राश्पती पुतीन इस वक्त कैंसर और अन्य बेमारियों से जूच रहे है जिसके वज़े से उनकी मांसिक और शारीरिक हालत ठीक नहीं है बुटानों की दावे के पीछे कितनी सच्चाई है ये तो आने वाले वक्त में पता चलेगा हाँ इतना जरूर है कि बुटानों का बयान प्रपोगेंडा वार से कम नहीं है